आप सभी का स्वागत है आज के वीडियो में हम ब्लाउच का बायकनेक डिजाइन बनाना बताएंगे तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब महीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजेगा और सब्सक्राइब के बगर में इंच पर कट किया है और दो इंच पर इसकी गुलाई दी है कले की चोड़ाई हम धाई इंच लेंगे कि दस इंच तक इसे हम डीप रखेंगे अज़े तीन इंच पर निशान बना देंगे कि आधा इंच हम चोड़ते हुए इस तरह बनाएंगे और यहां पर देखे हमने डेर इंच बाहर की साइड में बढ़ाया है अब हम इसे कट कर लेंगे कि हमने इसे कट कर लिया है अब हम इसे कपड़े पर रखेंगे और कट करेंगे अब हम गले को बुक्रम पर निकालेंगे तरह हम बराबर से मिलाते हुए रखेंगे अब हम इसे कट कर लेंगे इस तरह बुक्रम को अच्छे से मिलाते हुए कपड़े पर रखेंगे और इस पर हम प्रेस करके इसे अच्छे से कपड़े पर पेस्ट कर लेंगे अब हम अंदर की साइट से भी आधा हिंच कपड़ा बचाएंगे और कट कर देंगे इस तरह देखे हम पहले गले के बाहर की साइट के कपड़े को इस तरह अंदर की तरह मोटे हुए स्लाई लगा देंगे इस तरह देखे हम ब्लाउज के सीधी साइट में इस तरह गले को मिलाते हुए रखेंगे और स्लाई लगाएंगे देखिए हमने सिलाई लगा दी है और देखिए गले पर हमने कट लगा दिया है अब हमें अंदर की तरफ पलटना है पलटते हुए गले पर सिलाई लगा देंगे यह हमने गले पर सिलाई लगा दी है अब हम गले पर डिजाइन बनाएंगे डिजाइन बनाने के लिए इस तरह देखिए हम कपड़ा लेंगे जिसके हमने पट्टी कट की है चोड़ाई देखिए 1.5 इंच है इस तरह हम काट कर लेंगे एक इक इंच चोड़ी हमें काट करनी ह यहां से देखिए हम धाई इंच तक निसान बनाएंगे इधर से भी हम धाई इंच पैर बना देंगे हमें डिजाइन बनाना है हमने निसान बनाया है वहीं से हम डिजाइन बनाएंगे इस तरह हम बनाएंगे इस तरह बना कर हम लगाएंगे झाल झाल इसी तरह देखिए हम बराबर दूरी पार सभी डिजाइन्स बना लेंगे जहां तक हमने देखिए निशान बनाया है दूसरी साइड में वहां तक इसी तरह हमें डिजाइन बनाना है देखिए हमने जहां तक हमने निशान बनाया था वहां तक हमने डिजाइन को बना लिया है जिस कपड़े से हमने डिजाइन बनाई है उसी कपड़े से देखे इस तरह हमने पट्टी बनाई है जितनी चोड़ी हमारी पट्टी है नहीं छोड़ते हुए हमें लगाना है दूसरी साइट से भी स्लाइ लगा देंगे पट्टी कर हमने लगा लिया है इसे चेंटर से निसान बनाएंगे आव यहां से देखिए आलमोल से हम डेर से इंच पैण निसान बनाएंगänge इधर भी बनाना है हमने इसे बलाउच के बाड़ से कट किया है आप िसी हमिन लगाना है हम दे निसान बनाया है वहां से हमिन लगाना है रखते हुए झाल झाल इस तरह से देखिए हमने बराबर से इसे लगा लिया है अब हम यहाँ पर जिस कपड़े से हमने डिजाइन बनाई है इसी से एक बटन बनाकर यहाँ पर लगाएंगे और यहाँ पर हम लगा देंगे देखिए हमने यहाँ पर बटन लगा दी है अब यह हमारा डिजाइन बन गया है तो हमारा यह डिजाइन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद अगले के कीजिए हमारा लगा लगा गाएंगे जाएंगे झाल झाल